नहुस्का दोस्तों डीडी रेट के एक और एक्षिल वीडियो मैं आप सभीके स्वागत है मैं हुआ लोग तो आज जो वीडियो लेकर रहे हूं वो समीर के व्लॉक्स का वीडियो है और इसका टाइटल है पाकिस्तानी क्रिस्टन गर्ल विजिटेड गोवा इंडिया शेरिं एक्सपीरियंस तो अच्छे बात है पाकिस्तान की जो क्रिस्टन कमुनिटी है वह बड़े अच्छे कमुनिटी है और वहां से एक जो हमारी बहन है वह आई है गोवा और वह यहां से घूमकर गर्यों अपना एक्सपीरियंस बता रही है तो देखना बड़ा दिल्चस कि Ọरें मैं गोहां इस क्रिस्टन हो जो 1947 में यहां पर आये थे तो हमें गोहांज क्रिस्टन बोल में यहाँ कराची तो सदर में तो बाकि कुछ चीजें भी यहां की जानेंगे लेकिन मैन टॉपिक जो हमारा है गो आकर बारे में चीजें पूछूंगा और भी जो कीजें मिशल बताएं के आप जुह कियुंगा वा रिजन क्या जाने का गोई में हमारी लेटिव्स रहते हैं जी तो वीजा सानी यहां शी मिल गया था जिस तरह जा जाना वागा यह यहांसे बहुत लंबा बढ़ता है यहां वहीं में हमारे भाई हैं तो हमारा इनके पास आना लगा तो इसलिए लिए हम उन्हों बोला कि यहां से आप चले यहां से टाइम भी इतना नहीं लगेगा तीन साघए गंटे का सफर था तो फिर हम वहां गए शार्जा शार्जा से पर हम गोव आग的时候 तो कौन सी अमरेटिम बहुत अच्छा था बहुत एक्साइटेड भी थे और प्लेन में भी हमें बहुत साथ एंजॉय करा तो कैसा लगा आपको गोवा मुझे बहुत अच्छा लगा बट बेसिकली गोवा जो है वह सिटी नहीं है जाने से पहले मुझे भी यह लगता था कि जैसे गोवा एक सीटी पर वह स्टेटे हैं तो उसमें सेती हैं जैसे पिंजिंट हो गया और वास्ट कोट आओ गया और मारगाउं हो गया बड जादा रहे हैं बहुत पर उपसूरत है मैंने काफी सारे पर फिज्वाट भी करा थाजूरा पर जो मुझे सबसे जादा अच्छे लगे वो बाइना है और बागा है क्योंकि वहां पर मुझे बहुत जादा मज़ा आया बहुत इंजॉय करा मैंने वहां पर बागा बीच का तो काफी अकसर वीडियो विलॉग में हम नाम सुनते रहे हैं पर बाइना भी मुझे बहुत अच् शूद्रेशन मतलब ऐसे कोई नहीं कि वहां पर किसी को किसी से कोई काम या कोई चहरा चाड़ी से अःसा अपने अपने काम अपना अपना एंजॉय करते इप और मेरी उनके पास स्कूटी थी तो अपने में नहाया समंदर में इनौनीं मैं पहुत जरा किसे बढ़िया है गोवा में घूमने के लिए स्कूटी, वहाँ पे स्कूटी रंट पर मिलती है, आप माँ जाएंगे, कुछ पैसे लगेंगे, आपको कुछ पेपर्स देने पड़ेंगे, और आप स्कूटी रंट पर ले लिजे, और स्कूटी से गोवा घूमने का जो मज़ा है, वो किसी भी लेकिन जो दोस्त मेरे गए हैं, जो घूम कर आएं हैं, जो अकसर जाते रहते हैं, वो यही कहते हैं कि सबसे बस्त है स्कूटी किराये पे लोग, उसके बाद पूरा गोवा घूंडा दो, जहां जाना है, सेफटी बहुत है, सेक्यूरिटी बहुत है, आपको यह नहीं मिले तूरिस्कनेशन है मतलब दुनिया भर Judaism है दुनिट भर से लोग आते हैं दुनिया भर से vänost क्यों कि देखो वैसे तो इतना मैं समझ सकता हुआ कि आप यह तो है कि वह की बात यह लगाशिय के लेकिन कराची में आप हम पर बीच तो शैध इतना लेकिन यह कि पानी का तो फर्क होगा वहां पर ऐसा है कि कुछ खुआबों की दुनिया ही लग रही थी कि जैसे कुछ कहीं और ही आगें कि अच्छी जगह पर आगें बस दिली ने चाहरा था महांसा बाइड निकलने कामेरा तो सही बागा बीच और बाइना और कहां उसके लावा बीच कर रहे थे कोई ऐसा कुछ सीन नहीं था वहां पर सब अपने जोई कि रहा है तो और महां पर बहुत सारी मार्केट्स हैं जगह जगह पर बीचिस बनी वी बहुत अच्छी जी और उसके लावा और किया अपने गुमा वहां पर फॉर्ट अगाड़ा फोट में वहां भी ट् कुछ ना कुछ जगा का ना आपस लोग से बिजब पुछता हूं कि यार कन्फर्म करने के लिए प्लस आपकी जो है पार्टिसेपेशन हम चाहते हैं ज्यादा आप कमेंट्स करेंगे तो अगारा भी वो कैसा है वो बहुत अच्छा था वहां पर मतलब जब मैं अंदर एंटर ने देते हैं तो मैंने वहां में अंदर गई मेरी फैमिली भी थी बहुत मज़ा है अमने बहुत नज्जॉए करा वहां पर जी और इसके इलावा और कहां कहां जाना हुआ और हम मार्किट गए फूड ट्राइ करा और भी बहुत नज्जॉए करा फूड और इन चीज़ों सब्सक्राइब ही पर पर जाता कि हम लोग बहुत ज्यादा है को आदें में चेसे अधर क्राज़ फीडियला ओड़ में बहां कराची जाती रहती हुं संड़े माइब फ्राइडे को या जिस दिन भी जाती है तो मुझे जहां पर प्रूड इन तो सांटा-क्रूज चार्च और बासलीका है जहां तक मुझे याद है जहां तक मैंने पढ़ा है वहां पर दुनिया की जो चर्च है वो दुनिया के सबसे पुराने चर्च में से एक है जहां तक मुझे याद है जो मैंने पढ़ा है वहां के बारे में तो शायद यह वही चर्च है और बहुत फेमस के यहां बी ठर्ध फर्टिन किस तरहा होता है रेडिली उता हैं वहां करादी को भी होती है और संडे को भी होती है तो यहां पे आप प्रेयर में जाती रही है और वहां पे भी आप जो गुआ में जाती है तो क्या फर्क कुछ नजर आया या नहीं नजर आया या जैसे कहें कि खुदा का घर गौर्ड का जो घर एक ही लगा तोड़ा सा और यहां पर फोड़ा सा अलग है और बिल्कुल मुझे ऐसे फील आ जैसे मैं St. तो इसलो पारे है और भाझ काना किससा प्राख को कृशा है प्राइप श्हुंत कप अठ्की अगर सिर्ग काहिए और कॉर्च बेत कदा भूंद के दो जारें पता हैं रहा equipo कि अन्या थे हर अफ पीजिति में कुछ खाया है तो सब्सक्राइब कर नहीं है कि दी थाली होती है वह बिसे के वह पर फिश ने माले करें लार भर जाता है तो मैंने वह नगा झाट रहे हैं और रहुंग्ट मेंने करें तो और मिसल मिसल वह पाओ कि रारा बहुत मज़का लगा मज़ें और वो तो बहुत यूनिक चीज है मेंस के ऑमलेट उते उसके अपर कोई ग्रेवी सी डाल कर देते हैं वो बहुत ही यमी है और बहुत मैंने उसको एक उपहाज़ कर रहे है एक पाता है वहां पर लेमन सोडा है और नारियल तो जैसे आपक बता है गोहां में कितने नारियल के दरगते हैं तो नारियल तो वहां पर ऐसे पानी में जादा नहीं पिया मैंने जादा नारियल का पानी में जादा नहीं पिया नारियल का पानी में जादा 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 पान पर्षी को बाइन आखे जाने पाव गई मुझे बहुत पसंद आई जैसे के फिष थालियों गई जी मिसल पाऊ गया प्राउन्स हो गई और रोज हो गया जो गाया मैंने बहुत ट्राइकर आ जो बहुत मज़ा आया जेद रिजनेबल महंगी एं तना बट रिजनेबल ना कोय लुकिल में वहां पर शंक नंतैने कृटी सभड़ में पर कर दा खिए वहां पर किया है बरृत्त की मिनेंते अंवा नहीं कि पात अचल पहलना बैग्स वहां के ऐसी डिजाइन हैं कि बन्डा देखते वो ले, यह रही चाहिए एसी चीजे है बहुत सारी शॉपिंग की तो आपब मैंने बहुत नजяться कर नहीं हैं बहुत इता हैं मैंने ओर सुपिंग की तो कίν ह jullie तो ज्यादा मार्केट अच्छी लगिए वो यह दो मार्केट जाना हुआ आपका नहीं हुआ पर इतना में उसके अंदर नहीं है बार बार से इसको एंजोए कर रहे हैं लड़कीं को भाई फिश की मेरे खाती है लेकिन जो एक प्रसे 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 नहीं है तो अच्छा लगा वहां पर काफी सारी बिल्डिंग्स भी हैं पुरानी नहीं भी है पर ऐसे नहीं है कि पुरानी को ऐसी उन्होंने छोड़ाओ है पुरानी भी एसे खढीए प्लकुल में यहीं अच्छा लगा कि पॉरानी को एसे नहीं को मैंचेन करके रखा वह तो यह सी कर. तो इंडिया में तो वैसे भी काफी उनके पास उस तरह के जो है आर्किटेक्ट या उस तरह के जो लोग हैं उनको मैंटेन करने में वेसाने होते हैं यहां हमारे हमने काफी पुरानी इसी बिल्डिंग है भी देखें जिनको अजीब सा एक वह ब्राउन कलर का चुना मिक्स कर लगा देए जिससे विल्डिंग और मतब वेकार हो जाती है अलाकि इसके प्रॉपर मेंटेनस होगी खेर बारल तो अच्छा तो इसके लावा और मतब ट्रांस्पोर्ट के बारे में बता हैं वहां किस तरह हैं ट्रावलिंग वगरा क्या है ट्रांस्पोर्ट वहां पे बस जलती हैं और चलते हैं बट और मैने तो सकूटी तो फर्ट कर रहा है तो वहां पर बियाकर लंग लेकर कराय पे तो वहां पर विजिट किया जाता है तो जी wise एम रा पे मिलती है तो बट वहां पर जाते हैं लोग दैने मेरी तो कसर लिए नेन च्कान की आर ऑर तो आपके इन दोनों में से कोई नहीं आपके पास तो आप गाड़ी नहीं चलाएंगे आप चलाएंगे तो बहुत के लोगों के बारे में तो बताएं हैं में जिस्तों रहें हैं गोहा के लोग बहुत अच्छे लोग और मतलब किसी के साथ छेड़ा चाड़ी कुछ भी नहीं यह वहां पर अपने काम से काम रखने वाले कपल्स भी हो बॉइज हो गर्ल्स हो फुल टिक टॉक बन रही है हर चीज हो रही है मतलब ऐसे बहुत अच्छी लोग तो नहीं है भी वहां पर मिर्कल में करसा हो गया नहीं चल रही कुछ और बना रहे हैं यह विडियो बनाते हैं कोई चीज देखते नहीं बना लें को यह वह बना लेंगा तो आप कैसे कह रहे हो तो बैसी कली हमारे वर्ड यह यह उस होता है कोई भी आपको आम बंदा देखे का ना एक जो बदब काम चोटा दा करने वाला भी कोई टीन है कै इसे चाहिए वाला राधर ऑल्ला भी तो वह बाला भी टो है सके हैं तुमरम तेखको कि घुछ फेक हैं यह नहीं आ है करे करें वागे कुछ थे नग रही है तो एक हम फेक तरह या किसी को भी आप तरह थोड़ी कर सकते हैं तो कोई नहीं करें लेकिन बाराल है थे लिए ज्यादा फरक नहीं पड़ता यह हमें प्यार करते हैं उनके लिए विडियो होती है और वह में हमेशाएप्रीशिएट करते हैं जि कारची में लोग तो वह सुधे हैं और जोन सीलियो आए कुछ नहीं आप जाना चाहिए जो कर दो करेंगे और में अभराल पर्स्ट एक्स्पीरेंस था नहीं चाहिए और मैंने इतना मज़ा जारा है तो अब हम इन हम एक नहीं है कि रह जाने का मैंने बहुत इन्जुाइक आज भी मैं वो सारी मेमोरी याद करते हूं तो मैं इसे लगता है मैं गुमाई बैठी में जी थोड़ा सा चलो आप यह चीज़ थोड़ा सा कराची में क्योंकि गोवांस के बारे में भी लोग जानना चाहते हैं तो खहेंगे आप कमेंट्स करेंगे तो हम एक वीडियो इनके एक्तिविटिज होती है फेस्टिवल्स के बारे में थोड़ा था बता है वह किस तरह से लिप्रेट होते हैं पर चैस्दाहरश जाहर है आपकी वहां जरूर आपसे पूछा आप पाकिस्टान के लाईफ कैसी है क्या रे है तो आप हमारे देखने हैं जाराượng में पटारे मैं के हमारे जो फेमस फैस्टिवल हैं Kitty और एस्टर है तो और भी काफी सार फैस्टिवल से पाढ मसंडे हो गया गुड फ्राइडे हो गया हुँती हैं फाल ऑप संडे के होता है खाजूरों का तहवार होता है तो उसमें जादा हमारा जैवा थोड़ा नहीं वो एक दिन होता है मारा रोजों के बाद जो हमारा आखरी रोजा होता है तो वो गुड फ्राइडे कहला है किस तरह होती है कितने दिन होती है हमारी फास्टिंग 40 दिन की होती है और रात बारा से अगली शाम साथ बिजह हमारा रोजा खुलता है खाना पीना नहीं कुछ भी नहीं खाते हम लोग बिलकुल इबादत में रहते हैं नहीं कुछ भी नहीं जे और मतलब बागी रोटीन वाइज भी हमारा रोजा ऐसे ही होता है अगर कोई रखना चाहे तो जे रख सकते हैं बिलकुल 14 डेस चलता है 40 दिन होता है यह हमारे क्रिस्मिस के बाद आते हैं दो महीने बाद इस तरह से आते हैं यह बताई कि आपका जो है थोड़ा सा मुझे एक्सेंट से थोड़ा सा उससे लहजे से भी पता चला है और मेरी वैसे नॉलेज में यह चीज़ है कि पंजाबी पाकिस्टान में क्रिस्टान काफी बोलते हैं तो उसके बारे में थोड़ा बताएं पंजाबी बोलता हैं कर पाकिस्तान में मतलब 80 परसंट जो है वो पंजाबी बोली जाएगी क्रिस्टान पंजाबी बोलते हैं और 20 परसंट मतलब इंगलिश बोली जाते हैं यह कुछ मेरे अरियाद में ऐसा भी है जी बिल्कल तो पिर यह के आप लोग में हम तो पंजाबी भी आप जानती ही मेरी मम्मी नहीं को एक चलिए पंजाबी नहीं बोलते थे वो कौन के नहीं जुबान थी वो बोलते थे और पिलोह रहाँ पे हिंदी बोलते पर उनको मेरे कजिन दोनके नहीं कोन हे उती तहीं वो तो कहले जुबान बोलते था चैनल को सबस्ट्राइब करlarını क्रोच है मैं आएक अंगी के वीडियो अच्ची लगी देंने चैनल सब्सक्राइब करो like करो ठीके function नेक्ट वीडियों नहीं को मैं ना 9 गिलाजबी तो वही इतना कि वीडियों भी का कि यह अजय में थनzt भी इ। सवास पूछने चाहिए थे कुछ ऐसे सवाल पूछने चाहिए थे थोड़े से टफ हैं बट पूछने चाहिए थे जैसे एक सवाल अगर मैं होता उनकी जगत मैं पूछता कि अगर आप पाकिस्तान में क्रिशन कम्मुनिटी के हालात को देखती हैं और भारत में Christian Community के हालात को आपने देखा तो दोनों में क्या फर्क पाया या पाकिस्तान में जो Minorities के साथ किया जाता है क्या वैसा ही आपको फील हुआ कि भारत नहीं Minorities के साथ किया जाता है पाकिस्तान में बहुत कुछ यह किया जाता है कि कि भाई, मुसल्मानों के साथ भारत ना बहुत जुल्म होता, ऐसा होता है, तो क्या आपने वहाँ पर ये कुछ महसूस किया है, कि मुसल्मानों के साथ कुछ ऐसा होता है, क्योंकि ये सब सवाल पूछने बहुत ज़रूरी है, इससे आपको clarity में होती है, और हम सब नहीं ये साथ पाकिस्तान में क्या होता है, ये नहीं कहता है कि 100% चीज़ें हमारे याँ भी हर community के साथ सही होती है, नहीं होती है, लेकिन हमने उनको रोका है, हमने उनको कम कर दिया है, प्रॉब्लम्स हमारे यहाँ भी होती है, लेकिन हमने करते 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 बहुत rare है कि कभी कोई जाता है जब रन अभी ये सरगोधा बाला जूटे बलाश Germini के केस में फशाद já Mani मिलेगी सवाल ही पैदा नहीं है यह ऐसे सवाल करने चाहिए थे ताकि और ज्यादा clarity मिलते हैं बतलब यह देखके गई हैं इन्होंने यहां भी देखा वहां भी देखा हैं वहां के रहने वाली है तो बहुत फर्क यह बता सकती है और इनसे बहुत लोगों को जानकारी मिल सकती है कि भाई कैसी lifestyle है वहां पर majority जो मुसल्मान है उनके बीच रहना कैसा लगता है ठीक है बहुत जादा यह मैं समझ सकते हूं कि बहुत जादा खोल कर यह नहीं बोल सकती है लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत और भारत में तो बहुत रियर है आपको कि ऐसी चीज़े मिलेगे क्योंकि हम उसमें बिलीवी नहीं करते हैं कि हम सबसे बहतर है और तुम जूटे हो और तुम यह हो तो वह हो यह समझ बिलीव नहीं करते हैं तो बड़ा अच्छा लगा और खुलके इनोंने बात बताईए और गुवा तो खैर वन अब दो फेवरिट स्पॉर्ट है मुझे लगता है टूरिस्स के लिए और देखे अब मैं कब गुवा जाता हूं बाकी कमेंट करके आप बताएं जो जो गुवा गाए है वो ज़रूर बताएं कि भईया आपका क्या एक्सपिरियेंस रहा है जल्द झाल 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 झाल